हेलो बच्चों, तो आज जो है drug store and business management के कुछ प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स, जैसा मैंने कहा था कि मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ये पेपर्स तो प्रोवाइड करा ही रहा हूं, इनको तो आप लोग रख ही लो अपने पास। कोशिश करो, एक काम बोलता हूं, जिसने अब तक बिल्कुल नहीं पढ़ाई करी है उसके लिए, जिसने पढ़ाई कर रखी है उसको कोई समस्या नहीं, जिसने नहीं पढ़ाई की बिल्कुल भी, ये जितने भी पेपर्स दे के रखे हैं इन सारे क्वेश्चंस को नोट कर लो। और जब भी कोई क्वेश्चन रिपीट होता है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, जहां पहले आपने लिखा है उसके सामने वन प्लस टू, वहां से आपको ट्रैक मिल जाएगा कि ये दो बार पूछा गया है। फिर तिबारा अगर वही सेम क्वेश्चन रिपीट होता है तो उसी के आगे प्लस थ्री लिख लो। इसी तरह करते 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 आप दो या तीन साल के पेपर जब आप लिखोगे उनके क्वेश्चन, तो आगे आप देखोगे कि 50% से ज्यादा क्वेश्चन यही रिपीट हो रहे हैं। और चार साल पांच साल के अगर आपने ले लिए तो आगे आपको कुछ लिखना ही नहीं पड़ेगा। इवन तीन साल में भी मेरा अपना यही एक्सपीरियंस है कि तीन साल के क्वेश्चन अगर आपने लिख लिए तो आगे कोई भी क्वेश्चन आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कभी-कभी क्या होता है, कुछ नया ट्रेंड आ जाता है, है ना, तो नए क्वेश्चन आ जाते हैं, बट एक दो मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा। फिलहाल देख लो भाई DSBM, जैसा मैंने कहा था मैं प्रोवाइड करा दे रहा हूं। इसके बाद, इसके बाद भी मैं अभी ये बोलता हूं कि ये प्रोवाइड कराने के बाद भी मैं इनके इंपॉर्टेंट भी बना के आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन जैसे जैसे समय मिलेगा मुझे मैं उसी तरह कर पाऊंगा। जैसे कुछ बच्चे नहीं सर ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए वो चाहिए, तो उन बच्चों के लिए मेरा एक ही मैसेज है, जो चाहिए आप अपने कॉलेज के टीचर से बोलिए। मैं कई बार ये बात बोल चुका हूं कि आफ्टर ऑल आपने इतना पैसा दिया है अपने कॉलेज को, तो जाहिर सी बात है उनसे डिमांड करो। मैंने आपसे कुछ नहीं लिया, आप मुझसे, मैं सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूं आप लोगों को, सिर्फ इसलिए कि हर बच्चा पहली चीज कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकता, दूसरी बात कोविड टाइम पे सारे कोचिंग सेंटर में ताला बंद हो गया था। यही एक वजह है कि आज से आठ महीने पहले मैंने ये चैनल डाला ताकि हर बच्चे तक जो नॉलेज मेरे पास है मैं उसको शेयर कर सकूं। इसलिए जब मेरे पास जैसे समय होगा मैं प्रोवाइड करा दूंगा, बार-बार ये चीज कहने की जरूरत नहीं। दूसरी, बहुत सारे सब्जेक्ट बच्चे सर ये पढ़ा दीजिए वो पढ़ा दीजिए। देखो मैंने क्या कहा, मैं खुद कॉलेज में टीचर हूं तो मेरे पास इतना ज्यादा समय नहीं रहता है, फिर भी जो समय रहता है मैं कोशिश करता हूं आप लोगों तक नॉलेज शेयर करने का।
एक्सक्यूज मी, chemistry 100% मैंने खत्म कर दी है, कहीं कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। जिसको कंफ्यूजन हो किसी भी चीज में वो आप कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं उसको जो है जवाब दूंगा या बताऊंगा कि कैसे पढ़ना है। बाकी भी कोई सब्जेक्ट अगर पढ़ना चाहते हो तो एक काम करो, 4 6 8 10 लोगों का ग्रुप बना लो, जो टॉपिक पढ़ना चाहते हो, चाहे वो सेकेंड ईयर का हो चाहे फर्स्ट ईयर का हो, उस टॉपिक का पीपीटी बना के मुझे मेरे मेल आईडी पे सेंड कर दो, मैं उसको आपको एक्सप्लेन कर दूंगा सही तरीके से, जिससे वो आपको समझ में आ जाए। ये तो एक आसान तरीका है, या फिर वेट करो, जब मेरे पास समय होगा मैं उस हिसाब से प्रोवाइड कराऊंगा। chemistry का गारंटी मैंने ली थी, chemistry मैंने पूरा पढ़ा दिया आपको, ठीक। बाकी कोई सब्जेक्ट पढ़ना है तो मैंने ऑप्शन बता दिया, कोई बड़ी बात नहीं है। दो दो तीन तीन लोग एक एक चैप्टर के पीपीटी बनाना शुरू कर दो, सारे बन जाएंगे। वो मुझे मेरे मेल आईडी पे सेंड कर दो, मैं आपको मेल आईडी प्रोवाइड करा दूंगा जिसको जरूरत है, ठीक। तो आप अपना इस तरह से कर सकते हो। खैर, अब बात करते हैं हम DSBM के पेपर की, राइट। पेपर की अगर हम बात करें तो देखो, सबसे पहली चीज तो मैं आपको यह बताऊंगा कि जब भी क्वेश्चन पेपर आए, जब भी बहुत अच्छे तरीके से सावधानी पूर्वक सबसे पहले 5 मिनट कुछ मत करो, पेपर को अच्छे से पढ़ लो। क्योंकि कई बार मेरा अपना एक्सपीरियंस है, कई बार बच्चे बताते हैं सर गलती से क्वेश्चन में 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, 4 दिए थे और मैंने क्या है 4 के चारों कर दिए, जिसकी वजह से उनकी कॉपी भी कम पड़ जाती है। 31 पेज की कॉपी होती है। सबसे पहले तो कॉपी मिले तो अपनी कॉपी के पेज गिन लो, कहीं फटी तो नहीं है, क्योंकि बाद में पेज कम पड़ेगा तो बोर्ड से आपको पेज नहीं मिलेगा। उसके बाद क्वेश्चन पेपर को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लो, कहीं कुछ समस्या होती है उसको देखो, समझ में आएगा कि क्या पढ़ा है आपने, है ना। तो पहली चीज तो ये 5 मिनट कुछ नहीं, माइंड को अपने रिलैक्स दो। उसके बाद देखो ये क्वेश्चन पेपर्स हैं, मैं धीरे-धीरे करके स्क्रॉल करता चल रहा हूं। जैसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, answer any 2 of the following. ये 3 दिए हुए हैं, इन 3 में 2 करने हैं। कौन कौन से दिए हुए हैं? Explain the term industry, commerce and trade, discuss the various trade which are covered under foreign trades, right. Chapter में दिया है बहुत अच्छे से। इसके ऊपर मैंने एमसीक्यू अगर देखने तो मैंने ऑलरेडी एमसीक्यू अपलोड कर रखे बहुत सारे, उसमें ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। Discuss the salient features, advantage and disadvantage of sole propriety, proprietorship business, है ना। मींस जैसे सिंगल में लेना है या फ्रेंड्स के साथ जो है कंबाइंड में लेना है, तो जो प्रोप्रिएटरशिप है बिजनेस की वो उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज या उसके साइलेंट फीचर्स कौन से, ये एक्सप्लेन करना है। एक्सप्लेन करने के साथ साथ एक चीज का ध्यान रखो, आप हमेशा क्वेश्चन के साथ साथ ध्यान रखो ये कितने नंबर में पूछा गया है, कितने नंबर में पूछा गया है ये जानना बहुत जरूरी है, राइट। क्योंकि क्या होता है, अगर कम नंबर में पूछा जाएगा तो वहां पे कुछ ना कुछ आपको कंटेंट कम कर देना है, ठीक। दूसरी अगर बात की जाए, हम्म, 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 हाँ, दूसरी अगर बात की जाए, जस्ट सेकंड, ठीक, हाँ, तो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, mention the various service provided by the retailers to wholesaler and consumers. इसमें क्या है, सर्विस, जो ढेर सारी सर्विसेज हैं जो बताई जाती हैं किसके किसके बीच में, provided by retailer, retailer provide करता है किसको किसको, होलसेलर को और कंज्यूमर को। उनके बारे में डिटेल में बताना है, इतना बताना है कि कम से कम आठ नंबर में, यानी दो ढाई पेज हो जाए आपका, है ना। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन आपका खत्म हुआ। दूसरे क्वेश्चन में आंसर एनी ऑफ टू, जैसे ऊपर वाला था सेम वैसे नीचे वाला है। Discuss the various method of coordination codification of item of drug store, पूरा कोडिफिकेशन चैप्टर ही है पूरा आपका इस पे, है ना। Write the details and quality in good salesman, good salesman होने में उसके अंदर कौन सी क्वालिटीज होनी चाहिए। अब ये नहीं है कि दस लाइन का निबंध लिख दो काम हो जाएगा, है ना, इतना लिखना है कि आठ नंबर मिल सके। Write note on ABC analysis, ये आपने हॉस्पिटल में भी पढ़ा एबीसी एनालिसिस और DSBM में भी पढ़ा, दोनों में पढ़ा है, दोनों में सेम चीज है, ठीक भाई। जाहिर सी बात है किस तरह से आप अपने मेडिकल स्टोर को अरेंज करके रखते हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो फिर आठ नंबर में सेम वैसा ही है, है? एनी टू तीन दिए हैं, देखो ढेर सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। Document requires to open a retail drug store, drug store open करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट। एक तो बात हो गई कि जो आपकी किताब में लिखा है, दूसरा drug store रिटेल का हो चाहे होलसेल का हो, दोनों अगर आपको ओपन करने हैं तो क्या प्रोसीजर है, <clears throat> कौन से फॉर्म है, वो फॉर्म कैसे हैं, ये सब जो मेरा दूसरा चैनल है एवी मोटिवेशन, मैंने उस पर कंप्लीट डिटेल डाल के रखी है, तो आप वहां से उस वीडियो को भी रेफर कर सकते हो, सब कुछ उसमें आपको मिल जाएगा इससे रिलेटेड, ठीक। नेक्स्ट क्या है, discuss the compensation plan to the pharmacist. Pharmacist का जो कंपनसेशन प्लान है उसको क्या करना है, डिस्कस करना है, ठीक। <clears throat> फिर राइट अबाउट क्रेडिट इंफॉर्मेशन, अब अकाउंटेंसी में आ गए, ठीक। फिर चौथा नंबर क्या है, एनी ऑफ टू ऑफ, इसमें से भी दो, देखो सारे वही <clears throat> आठ आठ नंबर चले आ रहे। Basic principle and advantage of double entry book keeping, double entry होती है ना, जैसे पासबुक वगैरह होती है, तो जो डबल एंट्री क्यों होती है उस पर भी बाकायदे पूरा टॉपिक है। एमसीक्यू में सारे जितने दिए हैं <clears throat> सबसे रिलेटेड, जब चैप्टर पढ़ लो, जितने लोग पढ़े हुए हैं एमसीक्यू सॉल्व कर लेना, पता चल जाएगा कि कितनी तैयारी आपकी है, राइट।
What is trial balance, write the objective of trial balance, है ना। ट्रायल बैलेंस जो भी अपनी बैलेंस शीट वगैरह होती है उसके बारे में सारी डिटेल लिखनी है इसमें। Discuss the objective of budgetary control, budget control कैसे कैसे होता है, ये आठ आठ नंबर में, मीन्स इन तीन में से कोई दो आपको करने हैं। फिर चार चार नंबर में शॉर्ट आंसर आ जाते हैं। इसमें किस पे किस पे शॉर्ट नोट लिखना है भाई, सेल्समैनशिप, है ना, mail order business, window display, petty cash book, financial planning, balance sheet, ठीक, इतने दिए हैं। इनमें से किसी चार पे आपको क्या करना है, आपको आंसर लिखना है या शॉर्ट नोट लिखना है चार चार नंबर में, राइट। <clears throat> जो क्वेश्चन ऊपर हिंदी इंग्लिश में थे वही क्वेश्चन हिंदी में है। स्टार्टिंग में ही लिख दिया गया है कि क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ो। अगर किसी तरह के हिंदी में अनुवाद में फर्क है, <clears throat> अगर हिंदी के अनुवाद में किसी तरह का कोई फर्क है तब क्या करोगे, आपको जो इंग्लिश वर्जन है उसी के हिसाब से आपको आंसर देना है, ये ध्यान रखना, ठीक। तो ये हिंदी में आ गया भाई, विक्रय कार्य, डाक द्वारा व्यवसाय, खिड़की प्रदर्शन, खुदरा रोकड़ बही, है ना, प्रेटी कैश बुक, तो सब ध्यान देना। नेक्स्ट ईयर के क्वेश्चन में अगर बढ़े, <clears throat> इसमें भी सेम वही सारी चीजें हैं, सारे सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अगर किसी तरह का कोई न्यूमेरिकल डेटा में किसी तरह का वेरिएशन दिखता है आपको किसी वर्जन में, तो आपको क्या करना है, या हिंदी या इंग्लिश वर्जन में अगर कुछ डिफरेंस है तो आपको इंग्लिश वर्जन जो है उसी को बेस मान के करना है, ठीक। Use of pager mobile phone by the students is not allowed while he was giving या he will giving exam. जिस टाइम पे एग्जाम दे रहा है स्टूडेंट उस समय पेजर या मोबाइल अलाउड नहीं है बच्चे के लिए। फिर क्वेश्चन पे आते हैं भाई, discuss of two, discuss the importance of management in present business world. आज की डेट में मैनेजमेंट की बिजनेस में क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में आठ नंबर में लिखना है। Write the different form of business organisation and explain any of two. जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उसकी दो फॉर्म, जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स है उनके बारे में एक्सप्लेन करना है। Explain clearly the concept of multiple channel of distribution. Channel of distribution पे पूरा चैप्टर है आपका, है ना। तो और दूसरा क्या है कि ये डिपेंड करता है आपके नंबर कितने आएँगे, डिपेंड करता है जब ऑप्शन में दिया हुआ है तो कौन सा क्वेश्चन आप आसानी से पिक कर रहे हो, किसके बारे में कितनी शार्प आपके पास नॉलेज है, ठीक। फिर दो नंबर में भाई पूछा गया है space layout of drug store. Space layout भी आपको एवी मोटिवेशन में मिल जाएगा, सेम उसी वीडियो में। हैंडलिंग ऑफ drug store मिल जाएगा। Brief the modern technique of inventory control, inventory control करने की ढेर सारी मॉडर्न टेक्निक्स दी हुई हैं।
What is sale promotion, explain the main objective, sale promotion का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक। नेक्स्ट है discuss the various step involve in recruitment process of pharmacist. Various steps कौन कौन से फार्मासिस्ट के रिक्रूटमेंट के लिए जरूरी होते हैं, वो कौन कौन से स्टेप है ना। Elaborate the main function of commercial bank, write the merits and demerit of market research, है ना। मेरिट्स भी हो सकते हैं और कुछ डीमेरिट्स भी हैं, इकोनॉमी पे का बहुत फर्क पड़ेगा, काफी लंबा चौड़ा खर्चा भी आएगा, राइट। आंसर एनी टू। अब फिर देखो, देखो क्या है, आप देखो ध्यान से, आठ आठ नंबर में कितने सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सबसे बड़ा चैलेंज आपके लिए एग्जाम में होता है टाइम मैनेजमेंट। आठ नंबर में और दूसरा कंटेंट मैनेजमेंट। आठ नंबर को कितना समय देना है, कितना कंटेंट लिखना है, चार नंबर को कितना समय देना है, कितना कंटेंट। क्यों? क्योंकि जब आप नोट्स बनाते हो तो नोट्स में पूरा पूरा लिखते हो, फिर चार नंबर में पूछा जाए चाहे आठ नंबर में पूछा जाए, कोई खास फर्क आप पे नहीं पड़ता। ट्रायल बैलेंस है ना, हाउ इट्स प्रिपेयर्ड, देखो ट्रायल बैलेंस पहले भी पूछा गया था। Describe the technique analysis financial statement. Next क्या, ledger balance, profit and loss account, ठीक। फिर चार नंबर में book keeping, different kinds of account, जो अलग अलग तरह के अकाउंट्स होते हैं, है ना। वीईडी एनालिसिस, बजटिंग कैसे करते हैं, लीड टाइम क्या होता है, इन पे शॉर्ट नोट लिखना है। उन्हीं चीजों का फिर हिंदी में अनुवाद कर दिया गया है। ओके, सामान्य खाता बही, लाभ एवं हा, हानि खाता, फिर बुक कीपिंग यानी पुस्तपालन, खातों के विभिन्न प्रकार, VED analysis, budgeting, lead time. फिर 2017 में अगर बात की जाए क्या पूछा गया है, explain the meaning of characteristic of business, what are the objective of business, है ना, डिफरेंट टाइप ऑफ बिजनेस इसके पहले वाले में पूछा गया था। Enumerate the various function of management, फिर make the distinction between government company and public company. Okay, आठ आठ नंबर में what factors are to be taken in consideration for selecting a firm organisation for running a drug store. Drug store के लिए कैसे कौन से फैक्टर्स होंगे जिसके बेस पे आप फॉर्म को सेलेक्ट करोगे। गिव द डिटेल डिस्क्रिप्शन, देखो जो फॉर्म नंबर्स होते हैं, बहुत सारे फॉर्म है इसमें DSBM में, है ना, तो उन फॉर्म नंबर्स को याद रखना, एमसीक्यू में यही फॉर्म नंबर बहुत ज्यादा आते हैं। उसके लिए मैंने छह सात वीडियो बना के रखे हैं, उन वीडियोस को एक बार देख लो, काफी कुछ DSBM के कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे, राइट। मैंने बीच बीच में थोड़ा बहुत एक्सप्लेन भी किया है कुछ चीजों को। What factors are to be taken, ठीक है, given details description of Space layout for big drug store, है ना, होलसेल वगैरह जैसे होते हैं। What are the various method of remunerating medical representative, भाई कौन कौन से मेथड होते हैं। ओके, फिर define salesman, give its characteristic, how it different, different from advertising. जो सेल्समैनशिप होती है एडवर्टाइजिंग से कैसे डिफरेंट, देखो सेल्समैनशिप को डिफाइन करना और इसकी कैरेक्टरिस्टिक प्रीवियस में भी पूछा जा चुका है। एक चीज और ऐड कर दी गई, तब पूछा गया सेल्समैन पे शॉर्ट नोट था तो ये दो चीज लिखनी थी, चार नंबर में था। अब how it is different from advertising, advertising से सेल्समैनशिप कैसे अलग है, इतनी चीज और ऐड कर दी गई और इतनी चीज ऐड करके ये आठ नंबर में आ गया है ना। Define inventory, why proper valuation and effective control of inventory is necessary. Obviously inventory control अगर प्रॉपर नहीं होगा तो सही टाइम पे दवा नहीं मिलेगी, दवा की अवेलेबिलिटी नहीं हो पाएगी, एक्सपायरी ज्यादा हो जाएगी, इकोनॉमी पे बहुत फर्क पड़ेगा ना। तो ढेर सारे फीचर्स हैं। आर सेल्समैन बॉर्न और मेड, सेल्समैन पैदा होते हैं कि बनते हैं, है ना, बेहतर पता आपको। डिस्कस दिस स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट को क्या है डिस्कस करना डिटेल में। Also highlight the importance of sales training. अब जो सेल्स ट्रेनिंग में सेल्समैन आम आदमी से सेल्समैन बनाए जाते हैं उनमें कौन कौन से पॉइंट्स हाईलाइट किया जाते हैं, उन पॉइंट्स को लिखना है इसमें। फिर क्या कहता है, फिर आठ नंबर में give a proforma of three columnar cash book and imaginary figures. इसमें बाकायदे जो आपकी बुक में टेबल बनी हुई है उस टेबल को बना के आपको एक्सप्लेन करना है। What are financial account and what purpose do they serve, what do you understand by analysis and interpretation of financial statement, explain the different type of financial analysis. आपके चैप्टर में बुक दिया हुआ है। सेप-, फिर चार नंबर में क्या क्या है भाई, separate entity concept, double entry system, है ना, डुअल एंट्री जो पहले पूछा था, ट्रायल बैलेंस भी पूछा जा चुका है, E O Q, E O Q ये हॉस्पिटल में भी है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बाकायदे फार्मूले के साथ एक्सप्लेन किया है। Source of long term finance, sale promotion, sale को प्रमोट कैसे किया जाए, कैसे उसका एडवर्टीजमेंट किया जाए, टीवी से किया जाए, रेडियो से किया जाए, न्यूज़पेपर से किया जाए, होर्डिंग्स लगाई जाए, उन्हीं सब बारे में एक्सप्लेन करना है। ये उसी का हिंदी में अनुवाद दे दिया गया है, राइट। फिर 2016 की बात की जाए अगर, discuss the main function of management का भाई फंक्शन क्या होता है, what is the organisation, explain the concept of functional organisation, discuss the utility of channel of distribution. देखो अब ये दो क्वेश्चन जो थे बी और सी, ये दोनों क्वेश्चन पहले पूछे गए हैं, वो यहाँ पे मिल गए। Discuss the factor consider selecting the site for a drug house. Drug house means जो drug store आपको खोलना है उसके लिए कौन सी लोकेशन अच्छी होनी चाहिए, उसको सेलेक्ट करने के लिए कौन से फैक्टर, भाई जाहिर सी बात है लोग ज्यादा होने चाहिए, आबादी ज्यादा होनी चाहिए, है ना, वहां पे जिससे कि डॉक्टर्स के आसपास का सराउंडिंग का एरिया होना चाहिए, डॉक्टर्स अवेलेबल हो ताकि वो पर्चा लिख सकें, ठीक। जहां बीमारियां ज्यादा फैलती हैं, जहां से इंपोर्ट एक्सपोर्ट आराम से हो जाए, ट्रैफिक सिस्टम नॉर्मल चल सके, जहां पे आने जाने की सुविधाएं हों, है ना, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं। Describe the utility of tender in purchase procedure, tender system क्यों डाला जाता है परचेज प्रोसीजर में, उसको एक्सप्लेन करना है। Explain the mechanism inviting the tender, किस तरह से टेंडर्स मंगवाए जाते हैं, कोटेशंस कंपनियों से मंगवाए जाते हैं मेडिसिन वगैरह। Making selection from among them, ठीक, उनको एक्सप्लेन करना है। फिर सी में क्या, कोडिफिकेशन एंड स्पेस लेआउट, ये दोनों क्वेश्चन पहले आ चुके हैं। फिर दो एबीसी एंड वीडी एनालिसिस देखो, इन्वेंट्री कंट्रोल पहले भी पूछा जा चुका है। Explain the quality of good salesman पहले भी पूछा जा चुका है। What are market research, explain its methodology पहले भी पूछा जा चुका है। मैंने कहा ये तो अभी तीसरे साल का है, अभी आगे जैसे जैसे बढ़ते जाओगे क्वेश्चन जस्ट रिपीट होते जाएंगे। What are the different type of accounts, explain the rule debit and credit for each of them. देखो डिफरेंट टाइप ऑफ अकाउंट के बारे में बात की जा चुकी है चार नंबर में। अब rule for debit and credit का क्या होता है ईच ऑफ देम में, उसको ऐड कर दिया गया और ये चार नंबर और यानी आठ नंबर में। Describe the meaning of principle of double entry system, double entry system पहले पूछा जा चुका है। कैश बुक और ट्रायल बैलेंस जस्ट पीछे प्रीवियस वाले में पूछा गया जा चुका, रिपीट हो चुका है। लेजर पहले भी था। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी यानी EOQ, lead time, balance sheet, sale promotion, ये सारे के सारे क्वेश्चन रिपीट हो गए, राइट। अब ये हिंदी में हो गया इनका, देखो आगे फर्दर आपको नए क्वेश्चन बहुत कम मिलेंगे। Discuss element of management previous में है। Profit and loss account with imaginary figures, various functions of commercial bank पहले भी पूछा जा चुका है, ठीक। Note of channel on distribution पहले हो चुका है। Factors affecting the selection the supplier, ये क्वेश्चन थोड़ा नया हो गया है ना। ट्रायल बैलेंस पहले भी है। What are the objective inventory control पहले भी है। Understand the maximum stock level and minimum stock level, ये नया है, लेकिन जो बफर स्टॉक लेवल होता है इसको समझना बहुत आसान है, ठीक। Throw light on procedure of purchasing, ये नया है क्वेश्चन। फिर व्हाट आर प्रमोशन मिक्स, ये भी पहले आ चुका है। Brief describe the conveyancing accounting, ये भी पहले आ चुका है। Various trading method, train trained pharmacist है ना, जो ट्रेन फार्मासिस्ट होते हैं वह कौन से मेथड होते हैं, जो फार्मासिस्ट को ट्रेंड किया जाए वो कौन कौन से मेथड होते हैं। फिर भाई शॉर्ट में ABC analysis, balance sheet, salesman, sale promotion, codification, double entry, सब बताया जा चुका है, ठीक। इन्हीं सबका हिंदी में अनुवाद है, तो कहीं कुछ बड़ा तोप नहीं मार रहे कोई यहाँ पे, है ना, वही सारी चीजें हैं। फिर आ जाओ भाई 2011 में सीधे आ जाओ जंप करके। Various form of business organization, channel distribution, consider selecting of site of drug store. देखो सब क्वेश्चन पुराने हैं। Space layout required for opening drug retail store पुराना है, जो मैंने कहा भी मोटिवेशन पे मिलेगा। What are the various objective for purchasing, various contract which are entered while purchasing, है ना। तो इसमें ये क्वेश्चन नया है। Tender, codification inventory, credit in purchasing, ये सब पुराने हैं। Classify the various method inventory control, describe one method in detail, describe technique method, scrap and surplus disposal. देखो कोई चीज एक्सपायर हो गई है या एक्सेस में हो गई है या किसी तरह का स्पिलेज हो गया है, गिर के टूट गई हो, है ना, नुकसान हो गया हो, तो कौन से टेक्निक है जिससे उनका डिस्पोजल किया जा सके। भाई ऐसा तो नहीं कोई दवा एक्सपायरी हो गई, कोई केमिकल एक्सपायरी हो गया, यूँ फेंक दिया, यूँ फेंक दोगे कोई इस्तेमाल कर लेगा तो उसको नुकसान हो सकता है। तो एज ए फार्मासिस्ट एथिक्स हमें ऐसा नहीं करना, उसका डिस्पोज करने का एक प्रॉपर तरीका होता है, उसको हमें फॉलो करना होता है और उस तरीके से उसको डिस्पोज किया जाता है, right. What is the importance advertising and window display? Window display in the sense जगह जगह जो देखते होगे रेलवे स्टेशन पे या किसी हॉस्पिटल पे चले जाओ, एलईडी लगी हुई होती है या फिर पोस्टर्स प्रेजेंट होते हैं या बैनर्स लगे हुए होते हैं, that is called window display. Means कहीं पे कुछ डिस्प्ले है जो हमें दिख रहा है। Describe the ideal qualities of salesman, salesman की ideal qualities, market importance of market research, ये सब पहले पूछे जा चुके हैं। Discuss the service of service and function of bank, importance of budgeting, ये सब पुराने क्वेश्चन हैं। General ledger trial balance, profit and loss account, principle of double entry keeping, है ना, ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं। 2010 में आ जाओ, सिर्फ क्वेश्चन का झलक ले लो, बाकी मैक्सिमम आपको जो क्वेश्चन है वो क्या है, वो ये आपको पुराने मिलेंगे, राइट। जहाँ पे आपको लगता है कि थोड़ा जल्दी हो रहा है, जल्दी पास ऑन हो रहा है, वहाँ पे देखो ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, lead time, carry time, safety stock, economic order quantity, इसीलिए मैं फास्ट चला रहा हूँ। Financial planning, function of bank, handling of drug store, hospital, है ना, ये सारी चीजें क्या है। फिर 2009 में आ जाओ भाई, इतने क्वेश्चन हैं, इतने क्वेश्चन, सिर्फ इनका असाइनमेंट बना लो, दुनिया की कोई ताकत फेल नहीं कर सकती, इवन 80% से ऊपर नंबर लेके आओगे। दुनिया पूरी किताब रटने की कोई जरूरत नहीं है। क्वेश्चंस लिखते जाओ, क्वेश्चन जो रिपीट हो रहे हैं उसके आगे plus one, plus two, plus three, plus four करते जाओ, उसके बाद इन्हीं को बुक उठाओ, सॉल्व कर लो। ये 2001 का है या 4 का है कुछ क्लियर नहीं है, फिर भी देख लेना ना, इतने पीछे की जरूरत नहीं है वैसे, फिर भी मिल गया है क्वेश्चन तो देख लो किस टाइप से बनते थे क्वेश्चन। पैटर्न आप में केवल 4 और 8 का है, इनमें कई तरीके से दिए हुए हैं ना। फिर ये 2008 का है, देखो भाई वो शायद 2009 रहा होगा ना, ये हो सकता है।
ठीक। What are the method of various method of recruitment of pharmacist, देखो सब पहले के हैं। Method of sale promotion and drug and cosmetic act के according, role of wholesale pharmacy भाई क्या रोल होता है, फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, देखो सब पुराने क्वेश्चंस हैं, है ना। Economic order quantity, various cost in inventory, lead time analysis, सब क्या सब ये 2007 का है। तो इतने क्वेश्चन मैंने दे दिए हैं। आई थिंक अगर करना चाहो ईमानदारी से ना, एक हफ्ते एक सब्जेक्ट को दे दो, असाइनमेंट एक हफ्ते बना लो, मोर देन सफिशिएंट टाइम है, है ना। और उसको सिर्फ रट्टा लगा लो, दोबारा देखना नहीं पड़ेगा pharmacy की तरफ। और अगर अच्छे से पढ़ लिए, और जो मैंने पर सब्जेक्ट 6 से 7 एमसीक्यू बना रखे हैं जो भी 10 20 50 के, वो सारे के सारे बहुत अच्छे से 4-4 5-5 बार सॉल्व कर लो, तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आपके सिर्फ एमसीक्यू बेस्ड से निकल जाएंगे। बहुत सारे हैं कि अब तक मैंने DSBM पढ़े नहीं है। Drug store and business management है, drug store मेडिकल स्टोर को कैसे मैनेज किया जाए, बिजनेस स्टोर के मैनेजमेंट को कैसे मैनेज किया जाए, सिर्फ इतनी सी कहानी है उसमें, कोई रॉकेट नहीं लॉन्च करना है। कॉन्सेप्ट से पढ़ोगे क्या कहना चाह रहा है ये 2006 का पेपर भाई, है ना। देखो आप लोगों के लिए कितनी दूर दूर से व्यवस्था की गई है ना। तो पॉज कर करके नोट डाउन कर लो, नोट डाउन करके सॉल्व कर लो। फिर भी किसी सब्जेक्ट में सेकेंड ईयर के कोई समस्या आती है किसी स्पेसिफिक टॉपिक में, पीपीटी सीधे सीधे पीपीटी बना के मेरे पास भेज दो, एडिट करने की जरूरत नहीं, एडिट मैं कर लूंगा, राइट। टाइप करने का समय नहीं हो पा रहा मेरे पास। दूसरी सबसे बड़ी समस्या कि आपका syllabus चेंज होगा। अभी मैं बहुत एफर्ट करके बनाता भी हूं, सब बेकार है। क्यों? क्योंकि व्यू आप देखो, सुबह स्टेरॉइडल ड्रग्स डाला है, कितना दो चार सौ लोगों ने मुश्किल से देखा है, है ना। तो अगले साल भी इनको कोई नहीं देखने वाला, तो कोई मतलब नहीं है जब आप खुद नहीं इंटरेस्ट ले रहे हो तो बेटर ये है। फिर भी कुछ ऐसा है, चूंकि आप लोग जुड़े हो शुरू से, कुछ ऐसा है जो नहीं समझ में आ रहा है, उसका पीपीटी प्रोवाइड करो, मैं मेल आईडी दे दूंगा आप लोगों को, है ना। या avrendra dot singh at the rate Gmail dot com पे सेंड कर दो, मुझे कमेंट कर दो सर मैंने सेंड कर दिया है, मैं उसको आपको पढ़ा दूंगा, ठीक। वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, चाहे DSBM का हो, चाहे जूरिस्प्रूडेंस हो, फार्माकोलॉजी हो, इवन मैं अभी कुछ दिन में आप लोगों को एनवायरनमेंट सबसे बड़ा चैलेंज तो आपके लिए, तो आधे से ज्यादा बच्चे गारंटी लेता हूं उनके कॉलेज में एनवायरनमेंट में क्या आएगा इसका syllabus भी नहीं पढ़ाना तो बहुत दूर की बात है। बहुत सारे बच्चों को ऐसे मैं जानता हूं उनके कॉलेज में एनवायरनमेंट का syllabus तक नहीं होगा। मैं सब syllabus, ओल्ड पेपर सब प्रोवाइड करा दूंगा, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस पेशेंस रखो, ठीक। ये 2001 का पेपर है बेटा, किसी के पास हो बताना जरा, इतने पुराने पेपर सब आपको एक जगह प्रोवाइड करा दिया।
ठीक है, बस लेकिन इनका सही तरीके से इस्तेमाल करो आप लोग, तब तो मजा है। इस्तेमाल ना कर पाओ तो फिर हमारे पढ़ाने का क्या मतलब बताओ, है कोई मतलब? कोई मतलब नहीं है। इसीलिए बोलता हूं फिलहाल सॉल्व करो ये सब। कहीं कोई समस्या आती है तो मैं हूं आपके साथ, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक। लेकिन अगर आप ये कहो कि नहीं सर मुझे ये चाहिए, प्रोवाइड कराइए मुझे कैसे भी है, या आपने प्रॉमिस किया था मुझे टॉपिक क्यों नहीं अब तक दिया, ये क्वेश्चन पूछने का अधिकार नहीं है आपके पास। ये अधिकार आपके पास वहां पे है जिनको आपने लाखों रुपए फीस दी है आपके अपने कॉलेज में, राइट। यहां आप पढ़ोगे तो मेरे अकॉर्डिंग पढ़ोगे, सीधी सी एक बात है। जो मैं पढ़ाऊंगा और मैं अपने तरीके से ही पढ़ाऊंगा, इसमें किसी की इफ बट नहीं। मैं भी कॉलेज का टीचर हूं, रास्ते चलते वाला नहीं, ट्यूशन टीचर नहीं हूं, इतना याद रखना, ठीक है। ओके, तो फिलहाल इतना सॉल्व कर लो जितना मैंने कहा स्टेप बाय स्टेप। बाकी भी सब्जेक्ट के मेरे पास रेडी है, कल परसों में वो भी प्रोवाइड करा दूंगा। Okay, bye.